Hello guys, welcome to my YouTube channel. और आज हम बात करने वाले हैं SBI PO mains के बारे में। तो एक तो SBI PO mains था ना, वो मतलब सच में मतलब पेपर ये लेवल होता है, ये होता है पेपर का लेवल। क्या लेवल आया था यार, मतलब पहले जो सेक्शन खुला था वो था रीजनिंग सेक्शन, रीजनिंग सेक्शन, ठीक है। तो रीजनिंग में ये था कि मतलब इतना हार्ड नहीं था, रीजनिंग एवरेज थी, ठीक है। और मेरे अटेम्प्ट मैंने किए हैं ट्वेंटी, ट्वेंटी थ्री, ठीक है, एक बार हाँ ट्वेंटी थ्री किए मैंने, ठीक है। और मैं यहाँ लिख के लाया हूँ, देखो ये अगर आपको दिख रहे हो तो, तो मैंने ट्वेंटी थ्री किए हैं, ठीक है। इसके बाद, इसके बाद सेक्शन खुला था मैथ, मतलब Quant है ना। तो भाई साहब Quant मतलब टॉप लेवल, ऐसे ऐसे क्वेश्चन मतलब सोल्व ही नहीं हो रहे, कुछ भी कर लो सोल्व नहीं हो रहे। और अर्थमेटिक के नाम पे तो कुछ भी नहीं आया, अर्थमेटिक तो मतलब कोई दो चार क्वेश्चन, बाकी सब डीआई और स्टेटमेंट वगैरह ऐसे ऐसे क्वेश्चन आए थे हद से ज़्यादा, बहुत डिफ़िकल्ट, बहुत डिफ़िकल्ट। तो उसके बाद, उसके बाद जो सेक्शन खुला था वो GA था, ठीक है। और GA के सेक्शन में ए, मतलब दस, दस से बारह क्वेश्चन ऐसे आए थे जो अलग लेवल के थे, मतलब जो टॉप लेवल के थे, और वो या तो ऐसे थे कि नहीं कर, नहीं कर सकते कोई, कुछ क्वेश्चन थे ऐसे कि नहीं कर सकते कोई, आठ दस क्वेश्चन। बाकी, बाकी जो क्वेश्चन थे ना थर्टी के आसपास, वो थे करंट में से, छः महीने के करंट में से थे, और बिल्कुल सीधे सीधे पूछे, पूछे गए थे। ऐसे नहीं था कि कहीं ऐसे पीछे साल भर से उठा के दिए थे, लेकिन छः महीने के थे और सीधे सीधे पूछे थे। बस उनमें ये था कि जो स्टेटमेंट थे ना, तीन या चार स्टेटमेंट देखे और उनका उनसे रिलेशन पूछा था, ठीक है। तो ऐसा क्वेश्चन था। उसके बाद, उसके बाद खुला था लास्ट में इंग्लिश सेक्शन, ठीक है। तो इंग्लिश सेक्शन में तीन तो थे वो पैसेज पैराग्राफ वाले ना, तो और उसके अलावा, उसके अलावा पाँच से छः क्वेश्चन थे जो मतलब ऐसे थे कि एक सेंटेंस दे दिया, उसमें कुछ एरर है, ठीक है। उसके बाद में दो स्टेटमेंट दिए, वो भी अलग, उसमें उनमें भी एरर थे। तो जो फर्स्ट सेंटेंस में जो एरर था ना, वैसा एरर देख के उन दो सेंटेंस में एरर बताना था, ठीक है, कि उन दोनों में से कौन से पार्ट में एरर है। वो वाला जो फर्स्ट जो स्टेटमेंट ऊपर दे रखा था ना, उसका जो एरर है ना, वो वही सेम एरर उन दोनों में होना चाहिए। तो ऐसा क्वेश्चन थे, पाँच से छः क्वेश्चन थे। उसके अलावा ती, दो या तीन क्वेश्चन मैच द कॉलम के थे, और तीन से चार क्वेश्चन थे जो उसमें मतलब वो करेक्ट वो बताने थे, जो रिप्लेसमेंट करते हैं ना, ए से बी को सेंटेंस को वर्ड वगैरह रिप्लेसमेंट करते, वो था क्वेश्चन। और वो मतलब हाई लेवल के थे, प्री लेवल के नहीं थे कि ऐसे कि कोई कर दे। मतलब उसमें दे रखा था, जैसे प्री में क्या होता है कि जब वर्ड रिप्लेसमेंट होता है ना, तो चार वर्ड आते केवल, तो उनमें ए से बी, सी से डी, इनमें रिप्लेस कर दो किसी में से। उसमें थे लगभग छः या सात वर्ड, तो उनको रिप्लेस करना है, ठीक है। और तो ऐसा था मतलब हाई लेवल, मतलब एक लेवल मानते हैं ना, S B I P O mains दे के देखना अगर किसी को लगे ना कि हाँ यार लेवल क्या होता है, बैंकिंग लेवल टॉप लेवल था बिल्कुल। और उसके बाद जो तुरंत जैसे पेपर पूरा होता है उसके बाद डिस्क्रिप्टिव खुलता है, तो डिस्क्रिप्टिव में तीन पे तीन क्वेश्चन आए थे, ए, मतलब दो क्वेश्चन थे और हर क्वेश्चन के तीन ऑप्शन थे, तो आपको उन तीनों ऑप्शन में से करना होता है कि आप कौन सा चूज करते हो। और उसके बाद पैसेज था, एक, एक तो पैसेज करना होता है 200 वर्ड में ना, और एक लेटर करना होता है, लेटर की लिमिट शायद 120 वर्ड के आसपास होती है, तो ये करना होता है। लेकिन सबसे जो डिफ़िकल्ट पार्ट लगा ना मेरे को Quant, Quant में अटेम्प्ट, हाँ Quant में अटेम्प्ट भी बताता हूँ मैं अपने, रीजनिंग में थे मेरे 23, ठीक है, Quant में 13, और ये GA है ना, GA में 24 किए मैंने, कैसे जैसे पहुँचा। और Quant में तो मतलब मुश्किल से 13 कर पाए हैं, बहुत डिफ़िकल्ट से। और GA में पढ़ के नहीं गया था हालांकि, लेकिन मैंने चॉइस कर दिए जिनमें से 4-5 गलत भी होंगे, श्योर नहीं है, मतलब गलत तो हैं, 4-5 तो होंगे पक्का है। और इंग्लिश में चॉइस किए, इंग्लिश में भी थोड़ा डिफ़िकल्ट था लेवल, तो चॉइस किए हैं, तो इसमें भी कुछ गलत हो सकते हैं, तो सिलेक्शन की गारंटी तो है नहीं, लेकिन पेपर देने में जो मज़ा है ना कि भाई साहब मतलब लेवल लेवल ही था, मतलब टॉप लेवल के क्वेश्चन थे हर कोई क्वेश्चन, मतलब आप हर, हर कोई क्वेश्चन आप करोगे ना, छेड़ोगे ना उसको, तो उसमें आपको टाइम देना पड़ेगा और उस कंसेप्ट क्लियर करते चलने पड़ेंगे आपको, पूरे कंसेप्ट क्लियर होंगे ना तो आप उसमें आगे बढ़ पाओगे। और जैसे पजल वगैरह भी यही तो तीन वेरिएंट, तीन वेरिएंट तो कम से कम आ रहे हैं, तीन से, और कई कई तो ऐसे भी थी 4 4 5 5 की, तो लेकिन हो रही थी, मतलब ऐसे अगर आप तरीके से चलोगे तो हो रही थी, ऐसे नहीं था। और डीआई में, मैं डीआई में उलझा था एक दो जगह, तो डीआई ज़रूर बहुत ख़तरनाक थी, तो उसका थोड़ा वो था कि एक, एक डीआई में उलझ गया था मैं, तो उसमें 5-7 मिनट लग गए और वो हुई भी नहीं फिर, तो ऐसा सीन था। बाकी अगर आप जो भी पीओ का अगर प्री निकालते हो ना तो मैं ज़रूर देख देना, और SBI PO निकले तो मज़ा आएगा, ठीक है। तो ये था आज का पेपर, अब आगे के देखते हैं, ठीक है गाइस, thank you video देखने के लिए।